तो भाइयों, बहुत ज़्यादा बारिश होने की वजह से कई कई जगह पर बहुत ज़्यादा बाढ़ आ चुकी है और बाढ़ आने की वजह से बिजली नहीं है। तो बिजली ना होने की वजह से काफ़ी लोगों को काफ़ी दिक्कतें आ रही है। तो आज आपको इस वीडियो में मैं ऐसा inverter बना के दूंगा जिससे कि आप अपने घर की सारी जो है एसेसरीज चला पाओगे। तो हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी? मुझे उम्मीद है कि आप सभी एकदम बढ़िया होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम inverter बनाने वाले हैं, तो video को पूरा ज़रूर से देखना। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, inverter को बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक inverter बोर्ड की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि मेरे पास एक 15 वाट का inverter बोर्ड है। यह मुझे लोकल मार्केट में सिर्फ पचास रुपये का मिला। और अगर इसका मैं आपको वर्किंग प्रोसेस बता दूं तो एकदम सिंपल है। हमारे पास 12 वोल्ट की बैटरी होनी ज़रूरी है। यहाँ से हम बैटरी का एक प्लस और यहाँ से माइनस ऐसा जोड़ देना है और यहाँ से हम आउटपुट में 220 वोल्ट एसी ले सकते हैं। अब इस 220 वोल्ट एसी से हम क्या इस मोबाइल फ़ोन को charge कर सकते हैं, ये देखने वाली बात होगी। और उसके साथ साथ एक मेरे पास 5 वाट का एलईडी बल्ब है, इसको हम जला के देखेंगे। और उसके साथ साथ एक 7 वाट का एलईडी बल्ब है, इसको भी हम जला के देखेंगे। इसको जला कर देखने के लिए हमें एक आउटपुट के लिए एक एक्सटेंशन बोर्ड यानी कि एक Five Pin plug socket और एक switch हमें लेना होगा, जो कि मुझे मार्केट में सिर्फ तीस रुपये का मिला। तो टोटल यहाँ पर हमारा खर्चा होने वाला है सत्तर रुपये का। तो चलिए इस inverter की पहले हम बॉडी बनाते हैं।
तो इस inverter के बॉडी को मैं फुल्ली PVC Sheet के मटेरियल का use करके बनाने वाला हूँ, जो कि आपको कहीं पर भी आसानी से मिल जाएगा। फिर यहाँ पर हमें ये five pin plug socket plus switch वाला बोर्ड को लेना है और इसका हमें मेज़रमेंट लेना है। तो इसका जो लेंथ है वो है 12 सेंटीमीटर और इसका चौड़ाई है वो है 8 सेंटीमीटर। ट्वेल्व इंटू एट इसका मेज़रमेंट है। अब इसके हिसाब से इस मेज़रमेंट को हमें PVC Sheet पे ड्रॉ करना है। और अब हमें इस पीस को कट कर लेना है। तो एक पीस मैंने PVC Sheet का कट कर लिया हूँ। अब इसके चारों कोनों के हमें चार पीस कट कर लेने हैं। तो अब हमें इसको कुछ इस तरीके से रखना है और इस PVC Sheet को लेना है और इसके ज़रिए से हमें मेज़र कर लेना है कि हमें कितना इसको ऊंचा रखना है। तो इसके नीचे हम इस inverter बोर्ड के किट को डाल लेते हैं। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा दिखाना चाहूँगा। तो यहाँ पर देखिए, इतना थोड़ा सा दूर इसके होना चाहिए, बोर्ड ये आपस में टच नहीं होने चाहिए। तो इसकी लेंथ हम इसके हिसाब से रखेंगे। तो ये एकदम जुगाड़ू तरीका है, ठीक है। और अब मेज़र कर लेते हैं इसकी हाइट कितनी बैठ रही है।
तो लगभग सात पॉइंट पाँच सेंटीमीटर जो इसका हाइट है वो बैठेगा, सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो इसके इस हाइट से हम पीस काट लेंगे। तो यहाँ पर देखिए अभी हमें एक दो तीन चार ऐसे चार पीस हमें कट कर लेने हैं और निकाल लेने हैं इस PVC Sheet के ऊपर से। तो PVC Sheet की मदद से कुछ इस तरीके का एक बॉक्स मैंने बना लिया हो। अब ये बॉक्स इस वाले बोर्ड के बराबर का ही है, मतलब इसका मेज़रमेंट हमने लिया था तो इसके बराबर यहाँ पर ये बढ़िया से आ रहा है। लेकिन मैं इसको, इस बोर्ड को यूज़ नहीं करने वाला। क्यों नहीं करने वाला? क्योंकि ये हर किसी को नहीं मिल सकता और तीस रुपया थोड़ा सा महंगा ही होता है। तो मैं इसको साइड में रख के घर में से पुराना वाला एक five Pin plug socket लिया हो और एक Switch लिया हो, जो कि आपको भी आसानी से मिल जाएगा। अभी एक कुछ इस तरीके का PVC Sheet का टुकड़ा काट लेना है जो कि इसके बराबर है, देख लीजिए। और अभी इसके ऊपर हमें ये वाले बोर्ड के, ये सॉकेट के जो है मेज़रमेंट करके यहाँ से कट कर लेना है इस शीट को।
अब इसको कुछ इस तरीके से यहाँ पर हम Switch को लगाएंगे और ये Five Pin plug socket कुछ इस तरीके से, और इसको हम फेविक्विक से अच्छे तरीके से दोनों को चिपका देंगे।
और अब हम इस एक्सटेंशन बोर्ड का कनेक्शन करेंगे। एक सॉकेट और एक Switch यहाँ पर हमने लगाई है, तो एक Switch और एक सॉकेट वाले बोर्ड का कनेक्शन करना बहुत ही आसान है। सबसे पहले एक ऐसी वायर आपको ले लेनी है कॉपर की, और Switch के एक लेग पे आपको इस वायर का एक पॉइंट हमें, मतलब एक सिरा हमें जोड़ देना है। तो कुछ इस तरीके से। फिर एक जो है सॉकेट का यहाँ पर तीन लेग है, तो एक लेग पे हमें Switch का ये यहाँ से हमें पॉइंट ले लेना है और इन्हें अच्छे से कस लेना है पेचकस की मदद से। और फिर से हमें दो वायर लेने हैं कॉपर के, एक यहाँ पर मैं रेड वाला ले रहा हूँ और इसको हमें यहाँ पर लगा लेना है Switch के एक दूसरे वाले जो सिरा बचा हुआ था उसके ऊपर, ये कुछ इस तरीके से। फिर जो ये सॉकेट का यहाँ पर ये ब्लैक वाला मैं लगा रहा हूँ। एक भाई का चैनल है जिन्होंने मुझे रिक्वेस्ट करी, तो मैं उनका थोड़ा सा हेल्प कर देता हूँ। वैसे तो नहीं करना चाहिए, मेहनत करना चाहिए। आ, ये चैनल आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर, मतलब नाम, तो आप इनको जाकर सपोर्ट कर सकते हैं भाई को। थोड़े मेहनत तो कर रहे हैं, लगातार मेहनत करते रहे तो आपका चैनल भी ऐसा ही ग्रो हो जाएगा। बाकी कुछ इस तरीके से कनेक्शन आपको कर लेना है। अब यहाँ पर ये हमें एक inverter बोर्ड लेनी है और inverter बोर्ड के हमें ये वाले जो सिरे हैं, दो वाले, ये वाले, ये हमें यहाँ पर जोड़ने हैं, यहाँ पर शोल्ड करने हैं।
अब इस inverter के बोर्ड को मैं कुछ इस तरीके से ऐसे ही इस हीट सिंक को यहीं पे चिपका दे रहा हूँ, ताकि ये हमें शोल्ड करने में इधर उधर दिक्कत ना दे कि हिले नहीं, ठीक है। ऐसे बाकी ये ऐसे ही रहेगा तो भी चलेगा। ऐसे इस लाइट को यहाँ से होल करके मैं निकाल लूँगा बाहर की ओर, और इन दोनों वायर को ऐसे शोल्ड कर लेना है। ये देखिए, ये एक वायर। और भाई के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करना, ठीक है। भाई आपको अच्छे अच्छे वीडियो बना के देगा। और ये दोनों वायर कनेक्ट हो गए हैं यहाँ पर। और फिर से हमें दो वायर कॉपर के ले लेने हैं और इसमें इनपुट में जहाँ पर हमारा जो inverter है जिसमें हम इनपुट बारह वोल्ट देने वाले हैं, यहाँ पर हमें इन वायर को शोल्ड करना है।
आप यहाँ पर डीसी सॉकेट भी लगा सकते हैं। अब मेरे पास नहीं है तो मैं डायरेक्ट बैटरी को वायर ही कनेक्ट करूँगा। तो ये देखिए, तो अब ये सारा कनेक्शन यहाँ पर कंप्लीट है। एक बार देख लो, ये वाइट वाला वायर ये प्लस है और ये वाला वायर जो येलो है वो माइनस है। बाकी ये कनेक्शन यहाँ पर बहुत ही सिंपल है।
अब इस सर्किट को हम अंदर डाल लेते हैं। सबसे पहले तो ये वायर यहाँ से निकाल लेते हैं। होल मैंने यहाँ पर कर लिया हो दो, तो यहाँ से हम इनको निकाल के बाहर ऐसे निकाल लेना है और अब इसको हमें चिपका देना है, इस बॉक्स को कवर कर लेना है।
तो ये है हमारा पंद्रह वाट का inverter जिसको अभी अभी हमने बनाया है। तो अभी इसकी हम टेस्टिंग करेंगे। और ये रही यहाँ पर हमारी बड़ी सी बैटरी जिसको हम बैटरा कहेंगे, क्योंकि यहाँ पर ये है बारह वोल्ट तीन एम्पियर और दस हॉर्स चलने वाला ये बैटरी है। तो यहाँ पर इसको मैंने लिया हो। अब बराबर से देख करके हमें बैटरी का पॉजिटिव और inverter का पॉजिटिव ऐसे कनेक्ट कर लेना है। तो बैटरी पर यहाँ पर लिखा होता है, तो मैं सिंपली से वायर को लंबा छील लूँगा और ऐसे ऐसे करके इसको लगा लूँगा। तो ये हो गया एक वायर और यहाँ पर ये दूसरा वायर। और मैंने भी अपने चैनल पर ये पहली बार पहला inverter video बनाया है। तो कैसे काम करता है या फिर नहीं करता है ये मुझे नहीं पता अभी। भाई अगर कोई काम भी नहीं करेगा तो भी नहीं क्या, थोड़ा सा सपोर्ट कर लेना, क्योंकि इससे आगे हम और अच्छा inverter बना सकते हैं। अभी देखते हैं ये कितना अच्छा वर्क करता है। दोनों वायर्स को मैंने जोड़ दिया है और यहाँ पर कोई भी फेक नहीं। और सबसे पहले अभी हम एक बल्ब चेक कर लेते हैं, जो कि मैंने स्टार्टिंग में आपको पाँच वाट का दिखाया था, उसी को यहाँ पर मैं चला के दिखा देता हूँ एक बार। और यहाँ पर कोई भी फेक नहीं, ठीक है, थोड़ा सा अच्छे से कर लेते हैं। और ये लगाने जा रहा हूँ मैं पाँच वाट का बल्ब और यहाँ से अभी ऑन करूँगा।
और मैं स्टूडियो की लाइट ऑफ करके दिखा देता हूँ। ओ भाई साहब, देख सकते हैं inverter हमारा काम कर रहा है, काफ़ी कम रोशनी जल रही है। पीछे का जो बैकग्राउंड लाइट है उसको भी बंद कर देता हूँ। देख सकते हैं काफ़ी जो है कम जल रहा है, ठीक है, कोई भी फेक नहीं यहाँ पर। और पाँच वाट का है, अभी मैं आपको इसको रिप्लेस करके सात वाट का भी लगा के दिखा देता हूँ। एक बार स्टूडियो का लाइट ऑन करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, इसकी जब नाइन वाट का मैं बल्ब स्टूडियो का चालू कर रहा हूँ, इसकी रोशनी गायब हो जा रही है और एकदम से अंधेरा कर रहा हूँ। तो देख सकते हैं वायर निकल गई है और कोई भी फेक नहीं, ठीक है। पंद्रह वाट का है तो inverter किट हमारा कितना ही वर्क करेगा, देख सकते हैं। ये दिख रहा है हमारा inverter किट और बैटरी यहाँ पर रखी हुई है। तो अभी चेंज करके मैं दिखा देता हूँ। इस बल्ब को हम चेक चेंज कर लेते हैं यहाँ से। अब मेरे पास ये दूसरा स्टूडियो का लाइट है जो कि सात वाट का है, इसको चेक करके दिखाता हूँ। तो ये लगाया मैंने। ओ भाई साहब, ओ भाई, काफ़ी अच्छा ब्राइट यहाँ पे जल रहा है, देख सकते हैं काफ़ी मस्त काम कर रहा है। मुझे इतनी उम्मीद नहीं थी इससे, ठीक है। देखिए नाइन जो सेवन वाट का बल्ब है काफ़ी अच्छे तरीके से जल रहा है, देख सकते हैं। स्टूडियो में पूरा रोशनी रोशनी हो गया। मैं आपको अच्छे से दिखाता हूँ। इससे मुझे इतनी उम्मीद नहीं थी, लेकिन पंद्रह वाट का जो inverter किट है वो काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है। देखिए कोई भी फेक नहीं, कोई भी कहीं से एक्स्ट्रा वायर नहीं है, ठीक है। बैटरी से भी दिखा देता हूँ, देखिए ओ भाई, देखिए पूरा दिख रहा है। ओ भाई मैं <laughs> स्टूडियो क्यों दिखा रहा हूँ। तो देख सकते हैं कुछ इसी तरीके का पूरा जो है रूम का चीज़ें दिख रहा है। तो चलिए अभी हम मेन जो चीज़ करने वाले थे, बाकी inverter किट काफ़ी अच्छा काम कर रहा है, वायर तो हिल रहा है, ठीक है। देखिए वायर हिल रहा है। ओ भाई काफ़ी अच्छा, मैं इससे इम्प्रेस हूँ, ठीक है, बहुत अच्छा वर्क कर रहा है। और इसकी वायर जो है हिल चुकी है, फिर से निकल चुकी है। देखिए, देख रहे हैं, देख रहे हैं, मैं आपको दिख रहा होगा। देखिए मैं थोड़ा सा आपको दिखाना चाहूँगा अच्छे से। पहली बार हमने inverter बनाया और बहुत अच्छा तरीके से वर्क कर रहा है। तो अभी इसको निकाल के रख देते हैं। अब हम मोबाइल charge करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर बोर्ड में मैं मोबाइल का अडेप्टर लगा दिया हूँ। अब देखने वाली बात यह रहेगी कि क्या ये हमारा मोबाइल ऑन हो जाएगा। यहाँ से ऑन, ओ भाई साहब देख सकते हैं, मतलब देखिए थोड़ा सा लोड इसके ऊपर पड़ रहा है, चालू बंद हो रहा है, ये एक बात है। देखिए आपको दिखाने वाली बात है ये, देखिए चालू बंद चालू बंद, और इससे कुछ आवाज़ आ रही है। मैं आपको देखिए inverter पे, inverter की जो किट है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा लोड पड़ रहा है। बाकी थोड़ा चार्ज होते हुए, रुकते हुए चार्ज हो रहा है यहाँ पर देखिए। बाकी भाई तो जो हमारा मकसद था मोबाइल चार्ज करना, वो मतलब चालू बंद चालू बंद करके जला रहा है। मोबाइल को चार्ज ऐसे तो नहीं कर पाएगा ये, लेकिन जो है inverter हमारा ये सात वाट का बल्ब जो है काफ़ी अच्छे तरीके से जला रहा है। मैं फिर से एक बार लगा के दिखा देता हूँ। तो इसको निकाल लेते हैं। आपको लगेगा कि मैंने कुछ गड़बड़ वगैरह किया हो, इसके अंदर कुछ चेंजेस वगैरह किया हो, तो यहाँ पर देख लो पूरा सर्किट है, ठीक है, inverter बोर्ड है, और यहाँ से ऑन करके ये देखो, ये देखो वायर हिल रही है, ये देखो भाई कोई फेक नहीं, ठीक है, पूरा रियल है। बाकी मुझे इसको फिर से चिपकाना पड़ेगा, आपको दिखाने के लिए मैंने खोला था।